प्रभू ये सुमसी के नाम में आपको सलाम कहता हूं और आज के संदेश में मैं आपका श्वागत करता हूं आज परमिश्वर के साथ नामों के बारे में हम देखेंगे परमिश्वर के साथ नाम उसके साथ काम और वो आज हमारे जीवन में किस तरह से लागू होते हैं कैसे वो नाम हमारे जीवन में आज माइने रखते हैं, कैसे हमारे जीवन में परमिश्वर की सामर्थ की जरूरत है, कैसे परमिश्वर हमें इन नामों से, इनके कामों से, इनके शामर्थ से हमें आसीशित करना चाहते हैं, वो बहुत छोटे से एक संदेश में आज हम देखें पहला नाम में कहूंगा कि पहला नाम है एल सद्दाई जिसका मतलब होता है मैं सर्वशक्तिमान परमिश्वर हूँ दूसरा नाम है यहवा इरे जो उसका अर्थ होता है उपाई करने वाला या पूरा करने वाला तीसरा नाम है यहवा उसका मतलब होता है मैं जो हूँ सो चोथा नाम है यहवा राफा उसका मतलब होता है मैं चंगा करने वाला परमिश्वर हूँ पांचवा नाम है यहवा निसी यहवा मेरी सहायता या यहवा मेरी विजय इस तरह से इसका अमनुवाद कर सकते हैं चठवा नाम है यहवा सालोम जिसका अर्थ होता है परमिश्वर ने मुझे सांती दी है या तो शांती का परमिश्वर और सात्मा नाम है यहवा सिद्ध केनू जिसका मतलब होता है परमिश्वर हमारी धार्मिक्ता या परमिश्वर हमारी सच्चाई इन सातों नामों को हम दे इन वचनों से हमें आसीस मिलती है, आज हम एक छोटी से संदेश के माधियम से देखेंगे, सबसे पहले हम देखेंगे यहवा का जो नाम है या यहवा की जो पहचान है, परमिश्वर के पहचान है, सबसे पहले हम देखते हैं एल सद्दाई, हम जानते हैं बाइबल में अबराहम को विश्वासू का पिता कहा गया है, क्यों कहा गया है, क्योंकि वो किस तरह से जीवन जिया, किस तरह से उसने विश्वास किया, और आज हमारे लिए अबराहम के जीवन को जानना आज के दौर में बहुत जरूरी है, क्योंकि आज का माहौल भी इतना विचलित हो गया, इतना बुरा हो गया है, कि परमिश्वर पिश्वास करना बहुत लोगों के लिए मुस्किल हो सा हो गया है, लेकिन अबराहम के जीवन के बारे में जी अधिया हम देखते हैं, समझते हैं, तो हमें ये बात बहुत अच्छी लगती है कि कैसी परिस्तिती में अबराहम ने परमिश्वर विश्वास किया, बाइबल में हम देखेंगे उत्पती उसका बारवा अधियाई, उत्पती प्राद्याई एक से आंठ वचनों को देखेंगे यहवा ने अबराहम से कहा अपने देश और अपने कुटुम्बियों और अपने पिता के घर को छोड़ कर उस देश में चला जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा और मैं तुझ से एक बड़ी जाती बनाऊंगा और तुझे आस जो तुझे आसिश का मूल होगा, जो तुझे आसिरवात दे, उन्हें मैं आसिश दूँगा, और जो तुझे उसे मैं साप दूँगा, और भूमंडल के सारे कूल तेरे द्वारा आसिश पाएंगे। क्योंकि वो 75 साल का हो चुका था और अब तक उसकी कोई शंतान नहीं थी, उसके पास बहुत सारे भेड़ बक्रिया थी, बहुत सब कुछ था, दास-दासियां थी, बहुत कुछ था, लेकिन अपसोस की बात थी कि उसके पास जीवन की कोई मन्जिल नहीं थी, आज हमारे हम तो लेते हैं संसार में मनिश्रक के रूप में लेकिन जीवन बहुत बद्तर जीते हैं, कोई उद्देस नहीं है, अबराम के पास कोई उद्देस नहीं है, 75 साल का हो चुका था, कोई शंतान नहीं थी, अब आगे बढ़ने का कोई मक्षद नहीं था, वो जहाँ था अपने साधाई परमिश्वर हूं याना मैं सरवशक्तिमान परमिश्वर हूं मेरे लिए कुछ भी ना मुंकिन नहीं है आज मैं आपको यकिन दिलाना चाहता हूं कि जो लोग आज बड़े मायूस ही में हैं बड़े निरास है अपने जीवन में और कोई उदेश नहीं है उनके लिए परमिश्वर ने बहुत बड़ा आयोजन किया है बहुत बड़ी योजना बनाई है और उनको परमिश्वर आज पहले वचन में कहता है कि मैं एलसाधाई परमिश्वर हूं क्या मेरे लिए कुछ असंभव है नहीं परमिश्वर के लिए कुछ भी असंभव नहीं लेकिन अपने घर से, अपने कुटुम से निकल मैं जहां बताऊंगा, तुझे मैं बताऊंगा वहीं जाना है, तु जहां चाहता है वहां नहीं, लेकिन मैं तुझे बताऊंगा उस रास्ते पे तुझे चलना है, उस जगा पे तुझे जाना है, लेकिन पंद्रावय अध्याई के ए अबराहम ने कहा, ए प्रबु यहवा, मैं तो निर्वस हूं, और मेरे घर का वारिष या दमिस्क वाशी एलियेजेर होगा, अत तु मुझे क्या देगा? और अबराहम ने कहा, मुझे तो तुने वंस नहीं दिया, और क्या देखता हूं? कि मेरे घर में उत्पन हुआ, एक जन मेरा वारिष होगा. यहाँ पर देखते हैं, अबराहम के पास पहले कोई मन्जिल नहीं थी, और दूसरे दर्सन में हम अबराहम अपनी निर्वलता को विवस्ता को परमिश्वर के आगे बताता है, परमिश्वर के कहता है कि मेरी तो कोई शंतान नहीं है, यानि कि अभी 75 साल का और उसे अधिक हो चुका है, और उसके पास कोई शंतान नहीं है, और उसके पास कोई आसा नहीं है. और दूसरी बात होती है, बताती है वाइबल कि उसके पास कोई आसा नहीं थी, उसको लगता है कि अभी जो मेरे यहां पर जो Eliazar Chakar है, मेरा जो सालों से मेरी सेवा बरदास करता है, उसके पास ही सब कुछ चला जाएगा, उसके पास कोई आसा नहीं, आज आप भी आसा खो जीवन की कोई चिंता की बात नहीं परमिश्वर आप से दोनों बातों में परमिश्वर एक साथ जवाब देता है जब आपके पास जीवन का कोई उद्देश नहीं तब भी परमिश्वर आप से कहता है मैं एलसादाई परमिश्वर हूं सर्वशक्तिमान परमिश्वर हूं औ आप के लिए ना मुंकिन है परमिश्वर के लिए मुंकिन है इसलिए परमिश्वर विश्वास केजिए आज के पहले नाम जो परमिश्वर का नाम है जो एलसद्दाई उसके उपर विश्वास केजिए हमारा परमिश्वर सर्वशक्तिमान परमिश्वर है किसी बात के लिए उसको विरस्ता नहीं है, किसी बात उसके लिए कठीन नहीं है। तो पहले ही मुद्दे में हमने देखा कि परिमिश्वर का नाम है, जो एलसादाई, वो हमारे जीवन में आज लागू होता है। आज की परिस्तिती में हमारे जीवन में लागू होता है। बहुत सारे लोग आज कोरोना वाइरस के कारण संक्रमित है, अस्पताल में हैं और जीवन और मृत्य के बीच में वो हार चुके हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो लोग ये संदिश सुन रहे हैं, मैं ये कहना चाहता हूँ, कि आपके परिवार जनों के लिए, आपके स्वजनों के लिए परमिश्वर सब कुछ कर सकता है, उन्हें नया जीवन दे सकता है, जिनके जीवन में कोई देस नहीं है, उनको भी वह कहता है कि मैरे लिए क्या कुछ असंभव है मैं एलसदय परvisor हूं और जिनके पास जीवन की कोई आसा नहीं है उनको भी परvisor कहता है मैं एलसदय परvisor हूं आप आसा रखिए परमेश्वर पे विश्वास रखिए, आसा का दूसरा नाम है विश्वास, आज हमें परमेश्वर पे विश्वास रखना चाहिए। ऐसा ही सारा की सुधी लेके उसके साथ उसने वचन के अनुसार किया, हलेलूया, आज परमिश्वन ने जैसा कहा है, कि मैं एल सदे परमिश्वन हूँ, ऐसा ही आपकी जीवन में भीवक करना चाहता है, आपको वह आसीशों से बरना चाहता है, आपको जीवन जीने की एक राह दिखाना चाहता है, सची राह वो दिखाना चाहता है और आपको सही दिसा में वो ले जाना चाहता है सही मंजील पे वो आपको ले जाना चाहता है उतना ही यदि आप हारे हैं निरा से, हता से, बीमारी से, करजे से, परिसानी से घरेलू समिश्याओ से या नौकरी के स्थान से किसी भी जीवन में किसी भी क्षित्र में आप हारे हुए हैं निरासें तो परिमिश्वर आपसे कहता है कि जैसे मैंने कहा वैसे मैं आपके लिए करूँगा और यहां पर अबराम और सारा की सुधी ले, आपके भी परमेश्वर सुधी लेना चाहता है, मुलाकात करना चाहता है, आपके लिए सब कुछ करना चाहता है, यहां लिखा है कि यहवा ने जैसा कहा था, वैसा ही शारा की सुधी लेके उसके साथ अपने वच्चन के अनुसा किया सारा अबराहम से घर्ववती हुई और उसके बुढ़ापे में उसी नियुक्त समय पर जो परमेश्वर ने उससे ठहराया था एक पुत्र उत्पन को हुआ परमेश्वर ने आपके लिए भी एक नियुक्त समय रखा है वो ऐसे ही आपको छोड़ नहीं देगा प्यारे द जीवन में अच्छा काम करने जा रहा है यह यकीन कीजिए यह आसा रखे विश्वास रखे आज आपके जीवन में परमेश्वर बहुत अच्छा काम करने जा रहा है और आगे क्या कहता है परमेश्वर कि अबराहम ने अपने पुत्र का नाम जो सारा से उत्पन हुआ था इशहाक रखा, इशहाक का मतलब होता है हास्य, इशहाक का मतलब है हसना, प्यारे दोस्तों आप बड़े मायूस है, बड़े चिंतित है, बड़े निरास है, आपके जीवने आंसु है, आपके जीवने रुदन है, आपके जीवने बड़ी मायूस है, लेकिन आज आज आपके जीवने विश्वचन के द्वारा परमिश्वर हाश्य को उत्पन करना चाहता है, कुसी को उत्पन करना चाहता है, जिस तरह से अब्राहम और सारे की जीवन में परमिश्वर ने इसहाग की उत्पत्य की और उनके लिए वो हसी का कारण, हस का कारण, आननत का कारण बना वैसे ही ये बच्छन आपके जिवन यदि उथपन हो जाएंगे यदि आपके जियवन में कारे करने लगेंगे यقीन करिए इस बात बार कि परमेश्वर आपके जिवन में हसी और कुसी भर देगा बहुत आनन भर देगा और आगे देखते हैं परमेश्वर को बचन क्या कहता है और लिखा है वहाँ पर आगे और जब उसका पुत्र इशाग आठ दिन का हुआ तब उसने परमेश्वर की आग्या के अनुशार उसका खतना किया जब अबराहम का पुत्र इशाग उत्पन हु 75 साल का लेकिन जब अबराहम को वचन के अनुरूप पहली संतान हुई वचन के अनुरूप सारे के माधियम से तब वो 100 साल का था हम जानते हैं ऐसे ही समाजी गनित के अनुसार कि 100 ये स्टक ये संपूनता को दर्साता है संपूनता को दर्साता है जैसे हम 100% बताते हैं, यानि पूरे पूरा, 100% ऐसा हम बोलते हैं, जैसे अबराहम सौ साल का हुआ, परमेश्वन ने उसके जीवन में परिपूर ते की, उसके जीवन में उसको परिपूर नकिया, उसके जीवन में उदेश लाया, परमेश्वन ने कहा था, मैं तेरे वंस में बहुत तेरे वन्स बढ़ाऊंगा तारे के यदि तु गिन सकता है तो गिन ले उससे भी अधिक में तेरे वन्स को बढ़ाऊंगा मतलब उसके जीवन में एक उद्देश परमिश्वर ने डाल दिया आज हमारे जीवन में भी परमिश्वरों उद्देश डालना चाहता है, हमारे जीवन को परमिश्वर अर्थपून बनाना चाहता है, हमारे जीवन को आसा से भर देना चाहता है, विश्वास से भर देना चाहता है, अबराम जब सौ वर्षकावत तब ही उसको वच्चन के अन परमिश्वर ने उसे बहुत बहुत उसका घरतर किया, उसके जीवन बहुत उतार चड़ावाएं, लेकिन विश्वास में बना रहा, आज आपके जीवन में समय जा रहा है, आपको लगता है परमिश्वर मेरे जीवन में कुछ नहीं कर रहा, परमिश्वर करेगा, अबराहम पचीस साल इंतिजार गया लेकिन उसके जीवन में सौ प्रतिसत उसे आसिशित किया गया पचीस वे अध्या में हम जानते हैं वाइबल में लिखा है कि उसने और एक पत्नी रखी देखिया आप सौ साल के बाद और वहां पर भी उसको छे संतान बेटे होते हैं अब राम के यही आपके जिवन में परमिश्वर करना चाहा है जहां कोई आसासा नहीं न अनिक औनक आसिशोасे परमिश्वर आपको भरना चाहता है अभी हम Δूसरा नाम देखलंगे परमिश्वर जो नाम आज आपके लिए बहुत ज़रूरी है आज के माहौल में आज के समय में आज के आदोनी के यूग में और खास करके आज हम लोगडाउन के समय में परिमिश्वर आपको बहुत बहुत आसी सिक करना चाहता है और ये बच्चन जो दूसरा नाम है परिमिश्वर का वो आपके लिए बहुत बहुत माईने रखता है आपके जीवन में बहुत ज्यादा आवशकता है, वो आपके पास नहीं है, इसलिए आप बड़े मायूस हैं, बड़े चिंतित हैं, जीवन में हारज गएं, जीवन में ठक गएं, कितनी महनत के बाद भी आपको कुछ नहीं हासिल हुआ, खाली है जीवन आपका, लेकिन ये द दिखा है उत्पती, 22 सध्याई और 14 वचन हम दिखेंगे, उत्पती, 22 सध्याई ये 14 वचन में हम परमीश्यर का वचन इस तरह से बढ़ते हैं, कि अबराहम ने उस थान का नाम यहवाई एरे रखा, उसके अनुसार आज तक भी कहा जाता है, कि यहवा की पहाड़ पर उप इस साथ, जो सारे के द्वारा वचन का पुत्र दिया, हम जानते है कि परमीश्वर ने अबराहम को बहुत अच्छी संतान दी, परमीश्वर ने अबराहम की विश्वास की परिक्षा की, आज आपकी जीयोन भी साइथ उसी दौर से आद गुजर रहे हैं, परमीश्वर वि करने वाला व्यक्ति हूं मैं अच्छे जाने वाला व्यक्ति हूं मैं मेरी पतनी मेरे बैचे हम लोग अच्छे से परमेश्वर का भाई मानते क्यों हमारे जीवन में ऐसी समझ से आती क्यों ऐसे अमारे जीवन में तकलीप आती हैं यह हम सुचते हैं हम इनसान है यह हमारे जी क्यों लेता है जब अपराम को कहा कि तो तेरा जो इकलोता वचन का पूत्र इशाग उसे मैं कहूं वह पहाड पर लेके जा वहां उसकी बलिदान कर दे यह सुनकर किसी भी पिता का दिल तूर जाएगा लेकिन आप दियान दीजिए कि क्या परमिश्व ने अपराम की परिक्स इतने सौ साल कि आयू में उसे संतान प्राप्ति हुई और वो भी परमिश्व ने उससे मांग ली हां ये बहुत हमें साधार मृति से सोचने पर बड़ा मुश्किल लगता है लेकिन आध्यात्मिक तरीके से सोचेंगे तो बहुत अच्छा लगता है दीखे आप बाइबल पढ़ेंगे तो आपको अच्छा लगएगा परमिश्वर ने अबरहम से परिक्सा लेकिन अबरहम उस परिक्सा में पास हुआ क्यों पता है क्योंकि जैसे जैसे अबरहम को परमिश्वर ने कभी नकारात्मक विचार नहीं किये हमारे व्यक्ति के जीवन में यही होता है कि जब हम अच्छे ऐसा जीवन जीते हैं और कुछ अचानक सा ऐसी घटना घट जाती है तो हम बड़े मायूस हो जाते हैं बड़े कमजोर हो जाते हैं, बड़े निरास हो जाते हैं और बड़ी नकरात्मक्ता अमारे जीवन में हावी हो जाते हैं लेकिन अबराम की जीवन में इसे नकरात्मक्ता हावी नहीं हुए और अपना हात में छुरा लेकर उसे बलीर करने जाता है वहां पर परमेश्वर से रोकता है और परमेश्वर उसे रोक कर कहता है के नहीं अब्राम। और अबराम देखता है तो जाडियों में एक भेड फसी हुई थी और वहाँ पर परमेश्वर ने इस हाग के जग्या पे उसके लिए एक उपाई किया था उसके लिए पूर्ति की थी कि इस हाग के बदले में परमेश्वर ने वहाँ पर एक मेमना रखा प्यारे दोस्तों परमेश्वर ऐसा काम करेगा जो सायद आपने सोचा भी नहीं है आपके लिए परमेश्वर आज उपाई करना चाहता है जैसे अबराहम के लिए अपने बेटे की बली करने के वक्त परमेश्वर ने उपाई किया और अबराहम के विश्वास में उसे परिपूर्णत हुआ लेकिन उसका बेटा भी बज गया वैसे आपके जीवन में परमेश्वर आपको परिपूर्णत करना चाहता है बहुत कुछ आसीज देना चाहता है और आपके लिए उपाई करना चाहता है आपकी जो कमिया है आपको जरूरत है वो परमेश्वर आज पूरा करना चाहता है और इसलिए आज के वच्चन में ये बहुत जरूरी हमारे लिए कि हमारे लिए यहवा इरे आज बनना चाहता है। अपने बच्चों की अभ्याज की चिंता हैं अपने बच्चों की अविश्रक्ताओं की पूरती नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन उस परिक्सा में आप उतिर्ण होना है उस परिक्सा में आप सफल होना है और अविश्र परिमिश्वर यह हुआ ही रहे आपकी जीवन भी बनेगा और आपकी जीवन की सारी अविश्रक्ताओं को वो पूरा करेगा। हम देखते हैं और तीसरा नाम परमिश्वर का क्या नाम है? वो बहुत अच्छा नाम है, आपको देखना चाहिए, समझना चाहिए निर्गमन की पुस्तत तीसरा दिहाई 14 वक्षन में ये लिखा है निर्गमन तीसरा आजिहाई और चोदा बच्चन परमिश्र का बच्चन मुसा से कहता है अब रहाम की बाते हमने अभी यहां पर खतम की अभी हम तीसरे नाम में चल रहे हैं यहवद वो नाम है और उसका मतलब क्या होता है में बचन से बताना चाहता हूँ, यहावा का मतलब है, alignyes llevar का मतलब है, मैं जो हूँ, में जो हूं, so हूं, I am, that I am. या तो उसका दूसरा मतलब को हम करसकते हैं, मैं जो हूँगा, so हूँगा, जो आज तो मैं हूँ, लेकिन कल भी मैं वही रहूँगा, मैं बदलने वाला नहीं हूँ यहवा का दूसरा मतलब होता है सनातन परमेश्वर कभी न बदलने वाला परमेश्वर आज हमें उस परमेश्वर की बहुत जरूरत है लेकिन पहले वच्छन पढ़ते हैं क्या लिखा है तू इसराइलों से यह कहना जिसका नाम मैं हूँ है उसी ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है परमेश्वर ने खुद अपना नाम बयान किया वो इसलिए बरानी में इसलिए कहा कि मेरी कोई पहचान कितनी भी बना लो आप नहीं कर पाऊगे मेरा वर्णन आप नहीं कर पाऊगे परमेश्वर को हम वर्णित नहीं कर सकते वो तो अवर्णन ये परमेश्वर है उसके लिए हम कौन सा सब्द इस्तमाल करें हमारे डिक्स्नारी खतम हो जाएगी क्योंकि इतना महान परमेश्वर है कि महिमा के लिए हमारी जितनी भी शब्द है ना वो कमजोर है, खाली है, कुछ नहीं कर सकते हम लेकिन परमिश्वर अपने आप की पहचान करवाता है मुसा को मुसा के बारे में हम जानेंगे तो मुसा 40 साल तक राजगराने में बढ़ा हुआ हम जानते हैं कि किस माहूल में उसे बैदा होना पड़ा और उसे अपनी माने उसे टोकरी में उसे पानी में बहा दिया लेकिन हम जानते हैं किस तरह से वो फारून के राजगराने में बढ़ा हुआ 40 साल तक वो राजवी घराने में बढ़ा हुआ बड़े अच्छे से जीवन जिया, सब कुछ उसके जीवन रहा लेकिन एक ऐसा दो रहा है कि उसी राजा फारून से डर के उसे भागना पड़ा हमारे जीवन में भी कभी ऐसा होता है, बहुत अच्छा चल रहा है, सब कुछ ठीक चल रहा है, लेकिन अचानक यकायक ऐसा हो जाता है हमारे जीवन में, कि हम बिलकुल मायूस हो जाते हैं, हार जाते हैं, सब कुछ खतम हो जाता है, तहस नहीं सो जाता है, आज देखिए कितने प्यारे स्वजन, कितने हमारे दोस, कितने हमारे पडोसी, आज कोरोना की कारण इस दुनिया में नहीं है। हमारे अच्छे मित्र, हमारे अच्छे दोस्त, हमारे अच्छे प्यारे लोग, परिवार के सदस्य, निकट के सदस्य आज हमारे साथ नहीं है। एक ऐसी दुर घटना, एक ऐसी घटना हमारे जीवन में घट जाते कि जिसकी हमने कलपना भी नहीं की, मुसा ने कभी कलपना भी नहीं की होगी कि उसे उसी राज घराने से जहां पर वो बड़ा हुआ, अच्छा से जीवन जिया, राजवी जीवन जिया, उसी घराने से डर के उसे भागना पड़ेगा, कभी सोचा नहीं होगा, आप भी कभी नहीं सोचा आई से, आपके जीवन में हो गया है, तो सुनिए वचन, आपको वचन सुनना होगा, आपके जीवन में भी ऐसे ही घटना घटरी है, जो आपने सोची नहीं है, लेकिन आज परमिश्वर आपसे कह इसलिए उसका नाम यहवा है, सनातने वो युगानी एक सा है, वो कभी नहीं बदलेगा, और आज दीखिए, कितने राजा आए, कितने पंडीत आए, कितने अपने आपको भगवान कहने वाले आए, आई होर चलेगे, खतम होगे, वो थे और आज नहीं है, लेकिन आज हमें उ रूप को बदलता है, वैसे परमिश्वर के हमें कोई जुरुत नहीं है, जो खुद बदलता है, जो खुद अपने आप में नहीं है, वो परमिश्वर हमारा परमिश्वर नहीं है, हमारा परमिश्वर ओ, जो युगानी एक सा है, आलफा और ओमेगा है, आदियो रंते, जो हरी में दर्संदिया पहाड पे लेकिन अभी क्या कर रहा था पहाडी पे भेड बक्री उ को चरा रहा है पैदा इसराइली लोगों में हुआ लेकिन बड़ा वह उसका लालन पालन बड़े घारा ने में वह राजवी घाराने में यहाई, लेकिन अभी का जीवन देखिये 40 साल के बाद का जीवन सोकता था वह काम कर रहा सबसे चेछाज काम एप है बेड़ बकरि चराना एक गवाला बन गिया कहा होने की हैसियत ही तर वह इधर उधर गूं रहा है भेड़ बकरी चराःए दे जीवने कभी नहीं सोचा, वो तो कसायद बड़े सपने लेके चल रहा होगा, कि मैं तो राज घराने में बड़ा हुआ, मैं तो राजा बनूगा, मैं तो ये करूँगा, मैं तो वो करूँगा, लेकिन आज उसकी सोच के अनुद कुछ भी नहीं हो रहा है, आपके जीवन में भी आपने सोचा बहुत कुछ है, अच्छे अच्छे सपने आपने देखे, अच्छे अच्छे अच्छा आयोजन आपने के, लेकिन सब जगापे आप निस्फल हो रहे हैं, फैल हो गए, कुछ नहीं हो रहा आपका, सब कुछ खतम हो रहा है, लेकिन आज भी वो परमिश्वर आपसे बात करता है, जो है यहवा परमिश्वर, जो सनाता ने, जो कभी न बदनने वाला, वो परमिश्वर आपसे कहता है, म बहुत बड़ा और वो इस्राइल प्रजा को वो कनान देश में ले जाने के लिए माध्यम बना आज हमें परिमिश्वर के बच्चन को बड़ी ध्यान से सुनना है वो परिमिश्वर हमें मिला है प्यारे दोस्तों जो कभी न बदने वाला आज आप मायू शाब आज बड़े आप एक लिडर बन सकते हैं आप आगे बढ़ सकते हैं आप आगे जीव में बहुत आगे बढ़ सकते हैं परिमिश्वर वो परिमिश्वर में मिला है धनिवाद हो प्रभु का इबरानियों को पत्री तेरवाध्याय और आठवे वच्चन में परिमिश्वर के वच्चन में मिला है कौन सा प्रभु हमें मिला है कौन सा मसीय हमें मिला है जो येशु मसी के बारे में वच्छन कहता कि येशु मसी कल और आज और युगासा अनयुग एक सा परमेश्व और वो कभी नहीं बढ़ेगा येशु मसीभी संसार में मनिश्र का रूप लेकर आये, जीए, साड़े तेतीस साल और कलवर के कुरूस पे मेरे और आप के पापों को लेकर बलिदान हो गए, गाड़े गए, लेकिन हम जानते कि परमिश्र मुर्तकों में से जिलाए गए, प्यारे दोस्तों, परमिश्र कभी नहीं बदलता, येशु मसीभी संसार में आये तो संसार के हिसाब से उसने जीवन जिया, मनुष्य के रूप में उसने जीवन जिया, लेकिन वो परमिश्र का पुत्र था, वो परमिश्र के समान है, परमिश्र है वो, पिता पुत्र पवित्रात्मा का एक रूप है, प्यार परिमिश्र हमें नए सीरे से उठाना चाहता है, नए सीरे से मुशा वहाँ इस्राइल में गया और राजा के सामने खड़ा रहा वहाँ सामने खड़ा रहे कर अधिकार से उसने बात की और वो इस्राइल का सबसे महान अगवा Bernard झाल